जय हिंद साथियों, UP ANM यानी महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता की सैलरी की बात करें, क्योंकि काफ़ी दिनों से मैसेज हमारे पास आ रहे हैं कि जो बेसिक पे है DA HRA FTA, उससे संबंधित काफ़ी कन्फ्यूजन चल रहा है और काफ़ी जनपदों में सैलरी आ चुकी है दिवाली से पहले ही, जो शासनादेश माननीय मुख्यमंत्री जी का आया था उसके बाद, और लेकिन कहीं जो हमने देखा है कई जनपदों में अभी सैलरी नहीं आई है, लेकिन काफ़ी कन्फ्यूजन है कि बेसिक पे DA HRA FTA ये क्या है, इसके बारे में विस्तृत जानकारी तो इस वीडियो में हम आगे देखेंगे। तो उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन के टैब को सेलेक्ट कर लें, क्योंकि इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारी आपको समय से मिल सके हमारे चैनल पर, तो जुड़े रहिए हमारे चैनल से। आइए साथियों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। देखिए एएनएम सैलरी की अगर बात करें, जो एएनएम 9212 की जो ज्वाइनिंग हुई थी, वो काफ़ी जो एएनएम बहनें थी वो तो संविदा पे भी काम कर चुकी हैं और काफ़ी जो है फ्रेश हैं, और उन सब की ज्वाइनिंग जो हुई थी 9 जून को उनको ज्वाइनिंग लेटर दिए गए थे, उनकी ज्वाइनिंग जून में हो गई थी। किसी ने 9 जून, 10 जून, 11 जून, इस तरह से जून के 15-16 जून तक ज्वाइन कर लिया था। लेकिन जो सैलरी आई है वो किस किस तरह से कौन से जनपदों में, जो हमने आपको पहले वीडियो में भी अपने चैनल पर ये विस्तृत जानकारी दी थी कि कितने महीनों की सैलरी मिली है, तो ये उस, उसको आप वीडियो को आप ज़रूर देख लें। अब बात करते हैं डीए की, तो ये डीएनएस अलाउंस होता है और ये जो है काफ़ी कन्फ्यूजन चल रहा है कि कितना है। तो आपकी सैलरी जो बनी है प्रत्येक माह के हिसाब से, उसमें 42% के हिसाब से डीए आपको मिला है और जो 46% है वो अब आगे नेक्स्ट मिलेगा, जो जुलाई से लागू होगा तो उसका एरियर भी मिलेगा। अब बात करते हैं एचआरए यानी हाउस रेंट अलाउंस, मकान किराया भत्ता, उसकी बात करें तो काफ़ी ये हमारे पास मैसेज आ रहे थे, कमेंट के माध्यम से भी लोगों ने पूछा, तो हम आपको बता दें कि इसमें आप बिल्कुल कोई कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। ये हमने काफ़ी पता किया और हम खुद इस बारे में जानना चाह रहे थे कि काफ़ी एनएम बहनें इस बात से काफ़ी परेशान थी कि कई जगह तो जनपदों में एचआरए नहीं दिया गया है और कई जगह लगा है, तो वो कितना लगा है। तो हम आपको बता दें कि ये एक शासनादेश आया था, उसके आधार पर जो पूरे प्रदेश के जो शहर हैं महानगरों के हिसाब से उनको तीन श्रेणी में बांट दिया गया है, श्रेणी अ, ब, स। तो श्रेणी अ के शहर हैं उसमें चौबीस सौ रुपये है। आप, आपके लेवल मैट्रिक लेवल जो है आपका सेवेंथ पे कमीशन के हिसाब से, यानी सातवां वेतन आयोग है उसके हिसाब से, और श्रेणी ब में बारह सौ रुपये और श्रेणी स में जो, जो रूरल में भी है वो आठ सौ रुपये आपको मिला है। तो उसके बारे में विस्तृत जानकारी नेक्स्ट वीडियो में हम आपको देंगे। अच्छा देखिए, अब अगर अब FTA ये क्या है तो हमको आपको बता दें, फिक्स्ड ट्रैवलिंग अलाउंस है ये। जो भी फील्ड वर्कर हैं, यानी फील्ड में आप लोग जैसे टीकाकरण आदि के लिए जाते हैं और आपका ये जो मेन काम है जिसमें आपको जो वी एच एन डी सत्र जो आपका लगता है बुधवार और शनिवार को, इसके साथ ही कई सर्वे वगैरह होते हैं और आपकी जो पोस्टिंग है वो बेसिक रूप से जो है वो सब सेंटर या अनुपकेंद्र पर होती है और आपको फील्ड में आपको कार्य के लिए जाना पड़ता है। तो ये एक फिक्स्ड ट्रैवलिंग अलाउंस है, नियत यात्रा भत्ता है जो दो सौ रुपये प्रति माह के हिसाब से प्रत्येक एएनएम को जो परमानेंट हैं, नियमित बी एच डब्ल्यू की बात करें, बेसिक हेल्थ वर्कर तो या एएनएम की बात करें तो ये दो सौ रुपये प्रति माह के हिसाब से आपको मिलता है। और ये कई हमने जनपदों का एनालिसिस किया है सैलरी में, तो ये काफ़ी जगह दिया गया और ये आपको मिलना ही चाहिए। जहाँ तक हम बात करें, कुछ एएनएम बहनों का कहना है कि उनको ये जो है एचआरए नहीं मिला है, उसकी भी हम बात करेंगे कि एचआरए देखो हम आपको बता चुके हैं तीन श्रेणियों में बांट दिया गया है शासनादेश जो जियो यूपी गवर्नमेंट के हिसाब से है उसके आधार पर। तो जिसमें जैसे हम कुछ उदाहरण दे देते हैं, आगरा है, कानपुर है, लखनऊ है, फिरोजाबाद है, इस तरह के कुछ जनपद हैं जिनमें जो श्रेणी आम ए में रखा गया है और उस श्रेणी में जो आपका जो मैट्रिक लेवल है उसके हिसाब से जो आपका वेतनमान है, मूल वेतन है, उसके ग्रेड पे के हिसाब से आपको देखा जाए तो आपको जो चौबीस सौ रुपये एच आर ए मिलना चाहिए जो दिया जाता है। कुछ जनपदों में कुछ ब्लॉकों ने इसको नहीं लागू किया है, वो गलत है, एच आर ए मिलना चाहिए। और दूसरी बात करें तो आपको हम बात करें फिक्स ट्रैवलिंग अलाउंस की, तो फिक्स ट्रैवलिंग अलाउंस ये तो सभी को एक यात्रा भत्ता है जो आपको महीने में दो सौ रुपये बहुत कोई ज़्यादा राशि नहीं है, परंतु ये इसलिए दिया जाता है कि आपको एक इस तरह का एक राशि मिल जाए जिससे आपको कुछ सुविधा मिल जाए। तो ये FTA और ज़्यादातर जनपदों में, हर प्रत्येक जनपद में ये FTA जो आपकी पोस्टिंग सीएससी पे होती है और सीएससी के यानी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर के हिसाब से जो ज़्यादातर रूरल में ही होते हैं और उसमें आपका उपकेंद्र है और वी एच एन डी के लिए आपको गाँवों में जाना पड़ता है अपने सत्र को संचालन करने के लिए। नियमित टीका टीकाकरण है और साथ ही साथ में अन्य सर्वे है, आयुष्मान कार्ड से संबंधित है। तो उन जो आपका ड्यूटी है उसके आधार पर आपको जो फील्ड में विजिट करनी पड़ती है उसके हिसाब से नियत यात्रा भत्ता यानी फिक्स्ड ट्रेवलिंग अलाउंस, ये काफ़ी है बहनों में कन्फ्यूजन था कि ये क्या है, तो हमने आपको इस वीडियो में क्लियर कर दिया है। तो हम समझ सकते हैं कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। तो अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छा पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा, क्योंकि इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारी आपको समय समय पर हमारे चैनल पर मिलती रहेगी। Thank you so much.